इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bhartiya Nyaya Sanhita के सेक्शन 127 के बारे में, जो कि रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट की बात करता है। पिछले सेक्शन 126 BNS में हमने बात की थी रॉन्गफुल रेस्ट्रेंट के बारे में। सेक्शन 127 रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट की बात करता है और दोनों ही सेक्शन में किसी व्यक्ति के फ्रीडम पर रोक लगाया जाता है, पर दोनों ही सेक्शन एक दूसरे से बहुत अलग है। आइए जानते हैं इसकी डेफिनेशन क्या कहती है। रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट होना तब कहा जाता है जब कोई किसी व्यक्ति का इस तरह से कहीं आना जाना रोक देता है कि उस व्यक्ति को निश्चित परिसीमा के अंदर कैद कर लिया जाए, यानी कि किसी एक जगह पर जब किसी व्यक्ति को कैद कर लिया जाता है, वो व्यक्ति उतनी ही जगह में आ, कैद होकर रह जाता है, कहीं आ जा नहीं सकता, तब ये माना जाता है कि उस व्यक्ति का रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट हुआ है या उसका संदोष परिरोध किया गया है। इसके दो इंग्रेडिएंट हैं, जिसमें कि पहला है कि किसी व्यक्ति का रॉन्गफुली कन्फाइनमेंट होना चाहिए, यानी कि गलत तरीके से उस व्यक्ति के अधिकारों का हनन होना चाहिए, कहीं पर उस व्यक्ति को बाउंड कर देना चाहिए। और दूसरा इंग्रेडिएंट है कि इस तरह का कन्फाइनमेंट उस व्यक्ति को उतनी ही जगह में समेट कर रख दे, वो व्यक्ति इस तरह से उस जगह पर कैद हो जाए कि वहां से वो बाहर ना निकल पाए। और इसके लिए ये जरूरी नहीं है कि उस व्यक्ति को कितने टाइम के लिए कहीं पर कैद किया गया था, चाहे उस व्यक्ति को पाँच ही मिनट के लिए कहीं पर जबरदस्ती रोका गया था, कहीं पर कैद किया गया था, तब भी ये धारा वहां पर लागू हो जाती है। आइए इसका इलस्ट्रेशन देखते हैं। पहला इलस्ट्रेशन कहता है कि ए जेड को एक ग्राउंड में जो कि चारों तरफ से दीवार से घिरा हुआ है वहां पर ले जाता है और जेड को वहां पर एंटर कराकर मेन गेट पर ताला लगा देता है। इस तरह से जो जेड होता है वो उतनी ही जगह में कैद हो जाता है, वो वहां से बाहर नहीं निकल पाता। तो वहां पर यह माना जाएगा कि ए ने जेड का रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट किया है। दूसरा इलस्ट्रेशन कहता है कि ए एक बिल्डिंग के बाहर कुछ बंदूकधारी बिठा देता है और जेड से कहता है जो उस बिल्डिंग में है कि अगर वो बाहर निकला तो वो लोग उसे गोली मार देंगे। तो जेड डर के मारे उस बिल्डिंग से बाहर नहीं निकलता, यानी कि ये माना जाएगा कि ए ने जेड का यहाँ पर रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट किया है। तो दोनों ही धाराओं में डिफरेंस सिर्फ इतना ही है कि जब रॉन्गफुल रिस्ट्रेन होता है तो वहाँ पर व्यक्ति फ्री होता है, लेकिन किसी एक पर्टिकुलर जगह पर जाने से उसको रोक दिया जाता है, तो वहाँ पर रॉन्गफुल रिस्ट्रेन माना जाता है। लेकिन रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट में एक व्यक्ति को ही कहीं पर कैद कर दिया जाता है। अब वो जगह छोटी भी हो सकती है, कोई घर भी हो सकता है, कोई बहुत बड़ा एरिया भी हो सकता है, और उस व्यक्ति की जो लिमिटेशन है कहीं आने जाने की वो उतनी ही जगह में सीमित हो जाती है। और इसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि उस व्यक्ति के हाथ पैर बांधे जाएं, उसे डराना धमकाना ही काफ़ी होता है। तो वहाँ पर यह माना जाता है कि उस व्यक्ति का संदोष परिरोध किया गया है। सेक्शन 127 क्लॉज 2 इसकी पनिशमेंट की बात करता है। कहता है कि अगर कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति का रॉन्गफुली कन्फाइन करता है तो ये एक पनिशेबल ऑफेंस बनाया गया है।
जिसमें कि किसी भी तरह की सज़ा हो सकती है और उस सज़ा को एक साल तक बढ़ाया जा सकता है। प्लस इसमें फ़ाइन भी लगाया जाता है और फ़ाइन को भी बढ़ाया जा सकता है पाँच हज़ार रुपये तक। तो इसमें सज़ा और फ़ाइन दोनों का प्रोविज़न किया गया है या फिर दोनों ही साथ साथ लगाए जा सकते हैं। तो ये थी इन्फॉर्मेशन बीएनएस के सेक्शन 127 की, जिसे IPC के सेक्शन 340 में डील किया जाता था। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।